गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम सब काव्यखंड का पाठ एक सूरदास के पद का भावार्थ समझेंगे। सूरदास के यह पद सूरसागर के भ्रमर गीत से लिया गया है। इस रचना में चार पद हैं। इन पदों में गोपियों की व्यथा अर्थात कष्ट को बताया गया है। जब श्री कृष्ण गोपियों को छोड़कर मथुरा चले गए थे तो गोपियाँ अत्यंत दुखी थीं और वे श्री कृष्ण के वापस आने का इंतज़ार कर रही थीं। लेकिन श्री कृष्ण ने स्वयं आने के बजाय अपने मित्र उद्धव को वहाँ पर गोपियों के लिए योग संदेश देकर भेजा। गोपियों को उद्धव ने योग संदेश दिया, अर्थात योग संदेश। इसका अर्थ होता है कि गोपियाँ हर वक्त यही अनुभव करें कि श्री कृष्ण उनके साथ हैं। उद्धव गोपियों को निराकार भगवान की पूजा करने के लिए कहते हैं, परंतु गोपियाँ ज्ञान मार्ग के बजाय प्रेम मार्ग को अधिक पसंद करती थीं। गोपियों को निराकार भगवान की अपेक्षा साकार भगवान की पूजा करने में आनंद आता था। अर्थात गोपियाँ श्री कृष्ण को अपने समक्ष मूर्त रूप में ही देखना अधिक पसंद करती थीं। इसलिए वे श्री कृष्ण का इंतज़ार कर रही थी। जब उद्धव ने गोपियों को निराकार यानी निर्गुण ब्रह्मा और योग का उपदेश दिया, तब गोपियाँ उसे सहन न कर पाईं। जब उद्धव गोपियों को यह संदेश दे रहे थे, तभी वहाँ पर एक भंवरा आ गया। तब गोपियों ने भंवरे के माध्यम से उद्धव को ताने दिए। भंवरे को कहने के बहाने गोपियों ने उद्धव पर व्यंग कसे। अतः सूरदास जी ने इस रचना का नाम भ्रमर गीत रखा। आइए इसका प्रथम पद देखते हैं। उद्धव, तुम हो अति बड़ भागे, अपरस रहत स्नेह तगाते, नाहिन मन अनुरागे। पुरैनी पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। ज्यो जल माह तेल की कागरी, बूंद न ताको लागी। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। सूरदास अबलाहम भोरी, गुर चाटी जो पागी। आइए इसका भावार्थ देख लेते हैं। उद्धव, तुम हो अति बड़ भागी। गोपियाँ उद्धव पर व्यंग कसते हुए कहती हैं कि हे उद्धव, तुम हो अर्थात तुम तो अति अर्थात बहुत अधिक, बड़भागी अर्थात भाग्यशाली, कि हे उद्धव तुम तो बहुत भाग्यशाली हो। अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी। अपरस अर्थात अछूता जिसे स्पर्श न किया गया हो, स्नेह अर्थात प्रेम, तगा अर्थात धागा, नाहिन अर्थात नहीं, अनुरागी अर्थात प्रेम में डूबना। गोपियाँ कहती हैं कि तुम कभी भी प्रेम रूपी बंधन में नहीं बंधे हो और ना ही तुम्हारा मन कभी श्री कृष्ण के प्रेम में डूबा है।
गोपियाँ आगे उदाहरण देते हुए कहती हैं, पुरैनी पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। पुरैनी पात अर्थात कमल का पत्ता, जल भीतर अर्थात जल के अंदर, तारस देह, देह अर्थात शरीर, दागी अर्थात दाग धब्बे। गोपियाँ आगे कहती हैं कि जिस प्रकार से कमल का पत्ता जल के अंदर रहता है, फिर भी वह अपने शरीर के ऊपर कहीं भी दाग धब्बे नहीं आने देता। जो जिस प्रकार जल माह अर्थात जल में तेल की गागरी, तेल से भरी हुई गागर, बूंद न ताको लागी। जिस प्रकार से जल के अंदर जल के अंदर अगर तेल से भरी हुई गागर को रख दिया जाए तो उस पर पानी की एक भी बूंद का प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक उसी प्रकार हे उद्धव, तुम सदैव श्री कृष्ण के साथ रह रहे हो, फिर भी तुम्हारे ऊपर कभी उनके प्रेम का प्रभाव नहीं पड़ा। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। प्रीति नदी अर्थात प्रेम रूपी नदी, पाँव अर्थात पैर, बोरियो, बोरियो अर्थात डुबाना, दृष्टि, दृष्टि अर्थात नजर, परागी, परागी अर्थात मुग्ध होना या प्रभावित होना। आगे गोपियां कहती हैं कि हे उद्धव, तुमने अच्छा ही किया कि तुमने कभी प्रेम रूपी नदी में अपने पांव नहीं डुबाए और ना ही कभी तुम्हारी दृष्टि श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य पर मुग्ध हो पाई है। सूरदास अबलाहम भोरी गुर चाटी जो पागी। आगे गोपियां कहती हैं कि हे उद्धव, हमारी स्थिति तो उस प्रकार से हो गई है जिस प्रकार से कोई चींटी गुड़ के पाग में लिपट कर रह जाती है। यहाँ पर गोपियां स्वयं को अबला और भोली बता रही हैं। उनका कहना है कि उनकी स्थिति इस प्रकार से है जिस प्रकार गुड़ के पाग में चींटी लिपट के रह जाती है, उसी प्रकार वे गोपियां भी श्री कृष्ण के प्रेम में लिपट कर रह गई हैं। आइए इसका दूसरा पद देखते हैं। मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे उधो नाही परत कही। अवधि आधार आस आवन की तन मन बिथा सही। अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी बिरहनी बिरह दही। चाहती होती गुहारी जितही ते उतते धार बही। सूरदास अब धीर धरही क्यों मर्यादा न लही।
आइए इसका भावार्थ देखते हैं। गोपियाँ उद्धव को व्यंग कसते हुए आगे कहती हैं कि हे उद्धव, मन की मन ही मांझ रही, हमारे मन की बात तो हमारे मन के अंदर ही रह गई। मांझ मांझ अर्थात अंदर। तो वही गोपियाँ यहाँ पे कह रही हैं कि हमारे मन की बात तो हमारे मन में ही रह गई। कहिए जाई कौन पे उद्धव, ना ही परत कहीं। गोपियाँ आगे कहती हैं कि हे उद्धव, हम अपने मन की बात किसे जाकर बताएँ और कहाँ बताएँ? हम अपने मन की बात कहीं भी नहीं बता पा रहे हैं। अवधि अर्थात समय, आधार अर्थात आधार, आस अर्थात उम्मीद, आवन की अर्थात आने की, तन का मतलब होता है शरीर, मन, बिथा बिथा अर्थात व्यथा या कष्ट, सही अर्थात सहना। गोपियाँ कहती हैं कि अभी तक तो हम गोपियाँ श्री कृष्ण के आने की उम्मीद में तन, मन सारे कष्टों को सह रही थी। परंतु अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी बिरहनी बिरह दही। परंतु अब इस योग संदेश को सुनी सुनी अर्थात सुन सुनकर हम विरहनियों को, अर्थात गोपियाँ स्वयं को विरहनियों की उपमा दे रही हैं। विरहनी विरह दही, विरह विरह अर्थात वियोग से उत्पन्न दुख, दही अर्थात और भी अधिक बढ़ जाना। तो वही गोपियाँ यहाँ पे कह रही हैं कि अब ये योग संदेश सुन सुनकर हमारे जो वियोग का दुख था वो और भी अधिक बढ़ गया है। चाहती अर्थात चाहना, हुती अर्थात थी, गुहारी गुहारी का अर्थ होता है रक्षा के लिए पुकारना, जितही ते अर्थात जिधर से, उतते अर्थात उधर से, धार अर्थात धारा, बही अर्थात बहकर आ रही हैं। गोपियाँ कहती हैं कि हम जहाँ से अपनी रक्षा के लिए आवाज़ देना चाहती थी, उधर से ही जितही से उतते धार बही, वहीं से हमारे लिए योग की धारा बहती हुई चली आ रही है। अर्थात वे श्री कृष्ण से यह उम्मीद कर रही थी कि वे गोपियों से मिलने आएँगे और उनके कष्ट को कम कर देंगे, परंतु उन्हीं श्री कृष्ण ने वहां आने के बजाय उद्धव के माध्यम से उनके लिए योग संदेश भेज दिया। सूरदास अब धीर धरही क्यों मर्यादा न लही। अब गोपियां सूरदास जी के माध्यम से कह रही हैं कि अब तो कृष्ण ने सारी लोक मर्यादाएं त्याग दी हैं। उन्होंने हमारा प्रेम निभाने की बजाय हमें योग संदेश भेज दिया। अब तुम ही बताओ हे उद्धव, भला हम धीरता कैसे धारण करें। धीर अर्थात धीरज।
धरही अर्थात धरना, मर्यादा अर्थात प्रतिष्ठा। तो वही गोपियाँ यहाँ पे कह रही हैं कि अब कृष्ण ने सारी लोक मर्यादाएँ त्याग दी हैं और हमसे उन्होंने प्रेम निभाने के बजाय हमें योग संदेश भेजा। अब हम धीरता कैसे धारण करें? आइए इस रचना के अगले दो पद हम अगले भाग में पढ़ेंगे।